दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। मैं आज आपको जानकारी दूंगा कि जो फ़र्द खतौनी जो होती है वो कैसे देखी जाती है और उसमें क्या-क्या देख सकते हैं। आपको किसी भी एडवोकेट, किसी भी किसी भी व्यक्ति के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको बहुत ही जानकारी आज इस वीडियो में मिल जाएगी, कोई वीडियो देखने की ज़रूरत भी नहीं। इसके बाद मैं आज आपको बताऊंगा कि क्या-क्या इसमें देखा जाता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे पहले कि ये जो होती है ये खतौनी होती है। और यदि मान लीजिए आपको खतौनी लेनी है तो आप अपनी तहसील से प्रमाणित खतौनी ले सकते हैं, या आपको चेक करना है तो आप ऑनलाइन फ़ोन से भी देखते हैं, यूपी भूलेख गवर्नमेंट इन, या मान लीजिए आप अन्य स्टेट, अन्य स्टेट से तो आपकी जो भी वेबसाइट है वहाँ पे देख सकते हैं। खतौनी जो होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है, जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से होती है। सबसे पहले आपको प्रविष्टियाँ बता दें कि उसमें क्या होता है। सबसे पहले उसमें देखिए ग्राम का नाम, ये देखिए ग्राम का नाम, परगना, तहसील, जनपद, ठीक है, फसली वर्ष। ये देखिए खतौनी जो होती है वो फसली वर्ष के अनुसार चलती है, जैसे चौदह सौ अट्ठाईस से चौदह सौ तैंतीस, चौदह सौ सत्ताईस से चौदह सौ उनतीस, फसली वर्ष के हिसाब से चलती है, ठीक है। और ये समय समय पर खतौनी चेंज होती है और जैसे ही खतौनी चेंज होती है आपका खाता संख्या चेंज हो जाता है। खाता संख्या इस पर ये डला है। देखिए कभी भी आपकी खाता जो खतौनी जो होती है उसका खाता संख्या ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि जब भी पाँच छः साल बाद नई खतौनी बनती है, ठीक है, तो ये खाता संख्या चेंज हो जाता है और खतौनी में कुछ भी चेंज नहीं होता है। दूसरी बात दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण होती है इसमें संक्रमणी और असंक्रमणी ज़मीन यहाँ पे देखना होता है। यहाँ पे श्रेणी लगी होती है। यदि ज़मीन असंक्रमणी है तो ऐसी ज़मीन ना आप खरीदें और ना ही आप उसे बेच सकते हैं, ना ही उस पर कोई मकान बना सकते हैं। हाँ, आप जिलाधिकारी के यहाँ आवेदन करके ये ज़मीन संक्रमणी करवा के आप उसे बेच सकते हो, कुछ भी कर सकते हैं। असंक्रमणी ज़मीन जो होती है वो बेचने का अधिकार नहीं होता है। आपको श्रेणी देखनी है, श्रेणी ये देख देख सकते हैं कि श्रेणी नंबर दो यहाँ पे लिखा है, भूमि जो असंक्रमणी भूमि के अधिकारों में हो, ठीक है भाई। अब इसके बाद दोस्तों ये होता है खसरा नंबर, यानी कि आपकी गाटा संख्या। ये खसरा नंबर जो होता है ये होता है खेतों का नंबर, और ये खेतों का नंबर, ये वाला नंबर कभी भी चेंज नहीं होता है। यह तभी चेंज होगा जब आपके यहाँ पूरा गांव का नक्शा बदला जाएगा, यानी कि चकबंदी होगी, तभी ये जो है ये गाटा संख्या बदले जा सकते हैं और इनसे नए गाटे बनेंगे, ठीक है। हालांकि ये जो है ये हाल फिलहाल में चेंज नहीं होते जब आपके गांव में चकबंदी, और चकबंदी जो होती है बहुत सालों तक चलती है, और चकबंदी मान लीजिए दस बीस पचास सालों बाद होती है, लगभग पचास पचास साल बाद होती है चकबंदी, ठीक है। किसी की पचास साल बाद, किसी की साठ साल बाद, या मान लीजिए बीस साल बाद पूरे गाँव की चकबंदी होती है मौजे की, ठीक है, तभी ये चेंज होते हैं। वरना आपके खाद ये खसरा नंबर जो होते हैं, ये खेत नंबर कह सकते हैं, गाटा संख्या ये कभी भी चेंज नहीं होती है।
अब दोस्तों ये तो हो गए श्रेणी और ये हो गए नाम। जो भी व्यक्ति है उसका नाम होगा और उसके पिता का नाम होगा और एड्रेस होगा। यहाँ पे निवासी ग्राम, निवासी ग्राम का मतलब उसी ग्राम का जिसकी खतौनी देख रहे हैं। और यदि दूसरी कई जगह का होगा तो वहाँ पे पता डला होगा। यहाँ पे आपने नाम देख लिया। अब बात आती है गाटा संख्या की। ये खसरा संख्या देख ली, खसरा संख्या ये है भाई। फिर आती है बात क्षेत्रफल की कि अब क्षेत्रफल कैसे देखें। क्षेत्रफल देखना लोगों को नहीं समझ में आता, तो मैं आपको बता दूं कि देखिए इसमें दो खसरा है, दो, ठीक है, यानी कि इसमें खसरा संख्या तीन सौ तिरसठ बटा सिक्स, ये बटा इसलिए लगा है क्योंकि ये बिल्कुल अलग है, ठीक है। और नीचे देख, देख सकते हैं कि पाँच सौ सतासी मी, यानी कि एक ये है जो मिन जुमला नंबर और ऊपर वाला जो है वो बटा। यदि किसी में बटा है तो आप समझ जाइए कि यानी कि तीन सौ तिरसठ बटा एक, तीन सौ तिरसठ बटा दो, तीन सौ तिरसठ बटा तीन ऐसे होते हैं। तो तीन सौ तिरसठ बटा छः में इनका है, तीन सौ तिरसठ बटा छः का बिल्कुल अलग नक्शा होगा, उसमें उसका खेत है, ठीक है। ये तो हो गए गाटा संख्या। दूसरी बात, अब आती है बात क्षेत्रफल की। तो तीन सौ तिरसठ बटा छः जो खसरा संख्या, जो खेत नंबर है, उसका क्षेत्रफल है एक सौ सत्रह एयर, ठीक है, इसे एयर कहते हैं, एक सौ सत्रह एयर। नीचे वाला है वो है दो सौ दो एयर। हमारे यहाँ इक्यासी ईयर का एक बीघा होता है, ठीक है। इसी प्रकार से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं कि जब इक्यासी ईयर का एक बीघा होता है तो दो बीघा एक सौ साठ ईयर का होता है, ये जो है एक सौ सत्रह, तो यहाँ पे लगभग एक बीघा से कुछ ऊपर ज़मीन बन रही है, लगभग डेढ़ बीघा ज़मीन ये हो रही है, ठीक है। आप कैलकुलेट लगा सकते हैं, मैंने आपको बता दिया एक बीघा में हमारे यहाँ इक्यासी ईयर होता है। अब हो सकता है आपके यहाँ ज़्यादा ईयर का बीघा होता है, लेकिन कैलकुलेशन पूरी उत्तर प्रदेश में, यहाँ तक कि ऑल इंडिया में भी कैलकुलेशन एक ही होती है। लेकिन कुछ लोगों का बीघा जो होता है वो ज़्यादा एयर का बीघा बोलते, कुछ लोग जो होते हैं कम का, जैसे हमारे यहाँ इक्यासी का, किसी किसी के यहाँ एक सौ बीस एयर का भी होता है, ठीक है। तो आपको क्षेत्रफल जो पता करना है जीरो पॉइंट एक सौ सत्रह एयर, ठीक है, और नीचे वाला है वो दो सौ दो एयर। अब आप हमारे यहाँ इक्यासी ईयर का हो, आपके यहाँ कितने ईयर का है तो पता लगा लीजिए। दूसरी क्षेत्रफल देखने की बात जो है सबसे अच्छी वो है कि आप जो कह सकते हैं कि तीन सौ तिरसठ बटा छः गाटा जो है वो जीरो पॉइंट ग्यारह सौ सत्तर वर्ग मीटर से बोल सकते हैं। इस रकबे को 1170 वर्ग मीटर भी बोल सकते हैं या आप 117 एयर, ठीक है। अब एक हेक्टेयर में दस हज़ार वर्ग मीटर होते हैं। आप इस प्रकार, इस प्रकार भी देखें, एक हेक्टेयर जो होता है उसमें दस हज़ार वर्ग मीटर होते हैं, लेकिन इस खेत में ये जो गाटा संख्या ये कितने वर्ग मीटर का है, ग्यारह सौ सत्तर वर्ग मीटर का है, ठीक है, और ये एक हेक्टेयर होता तो होते दस हज़ार। उसी हिसाब से चाहे आप वर्ग मीटर के हिसाब से देख लें, चाहे आप एयर के हिसाब से देख लें। दूसरी बात, यदि इसे डेसिमल में आप देखना चाहते हैं तो डेसिमल में 117 में यदि आप चार का भाग दे देंगे तो वहाँ पे डेसिमल निकल आएगा। डेसिमल या जिसे विस्वा भी बोलते हैं, यानी कि चार एयर का एक डेसिमल होता है। तो 117 में आप चार का भाग देंगे तो डेसिमल यानी कि विस्वा निकल के आ जाएगा, और 202 में आप चार का भाग देंगे तो वहाँ पे विस्वा निकल के आ जाएगा, यानी कि डेसिमल में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है भाई। दूसरी बात इसमें होती है कि ये होता है भाई आदेश। ठीक है, ये आदेश जो होता है कुछ इस प्रकार से होता है, आप देख सकते हैं। मैंने दूसरी फर्द जो है वो आपकी जानकारी के लिए मैं दिखा दूंगा आपको, एक आदेश वाली भी। देखिए दोस्तों, इस वीडियो को जरूर लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले महत्वपूर्ण वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिले। देखिए ये जो होता है ये होता है आदेश। ये आदेश देखिए, इस पे क्या क्या आदेश मिलेंगे आपको। जैसे मान लीजिए आपकी भूमि निरस्त हो जाती है, ठीक है, मान लीजिए आपने भूमि बेची है तो भी इस पे आदेश होगा कि आपने बेच दी। आप मान लीजिए कोई लोन निकाली तो भी इस पे आदेश होगा। देखिए ये टिप्पणी में लिखा है, ठीक है, कि आदेश श्रीमान भारतीय स्टेट बैंक से आपने तीन बारह को इतने रुपए निकाले हैं, ठीक है, ये और इसकी जो है ऋण अदायगी तक भूमि बंद रहेगी, ये आदेश चढ़ा। दूसरी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है वारिस, जैसे मान लीजिए आपके बाबा जी मर गए तो आपके पिताजी के नाम ज़मीन आई है तो वो भी आदेश यहाँ पे होगा, ठीक है। तो आदेश भी देखना मुश्किल है, सॉरी मुश्किल नहीं, बहुत ज़रूरी होता है। जैसे मान लीजिए आपकी खेती निरस्त हो गई, या मान लीजिए आपने जो खेती खरीदी है उसका आदेश यहाँ पे हुआ कि नहीं, वो आदेश में देख लें आप, ठीक है। अब आप सब कुछ सीख गए। ये जो होता है ये भाई नाम, ये गाटा संख्या यहाँ पे देख सकते हैं पाँच सौ पाँच सौ सतासी बट्टा एक, पाँच सौ अट्ठासी, ठीक है। और ये हो गई ये गाटा संख्या कितने कितने क्षेत्रफल की है, यानी कि पाँच सौ इक्यासी जो है वो सोलह सौ बीस वर्ग मीटर का है, ठीक है। और ये चार सौ सतासी चार हज़ार चार सौ पचास वर्ग मीटर का, या चार सौ पैंतालीस एयर बोल सकते हैं, ठीक है। एयर में कहें तो जीरो हटा दीजिए और वर्ग मीटर में करना है तो जीरो समेत आप संख्या काउंट कर लीजिए, उतने ही वर्ग मीटर। ये आदेश और ये टिप्पणी, ठीक है। अब आप पूरे अच्छी तरह समझ गए होंगे। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें।